राणा साहब ने तो फिर भी लिहाज किया, मैं लिहाज नहीं करूँगी। उनको सेक्टर कमांडर के ऑफिस में ले जाके कहा गया कि ये जो अरेस्ट ऑर्डर्स हैं इनके ऊपर साइन करें, और जब उनको कहा गया कि अरेस्ट ऑर्डर्स पे साइन करें तो आई जी साहब ऑब्वियसली घबरा गए। उन्होंने कहा कि ये नहीं हो सकता। तो उन्होंने कहा आप अरेस्ट ऑर्डर्स पे साइन कर दें, गिरफ्तारी जो है वो हम रेंजर्स से करवा लेंगे। और जब उनसे अरेस्ट ऑर्डर्स पे ज़बरदस्ती साइन ले लिए गए तो फिर उनको कहा गया आप गिरफ्तारी भी पुलिस करेगी। लेकिन पुलिस के पीछे ये सब थे जिनको लोगों ने अपनी आंखों से देखा है, सब ने देखा है।
Saeed Ghani साहब, अब एक सवाल उठा दिया मरियम नवाज साहिबा ने और उन्होंने तो बाकायदा तौर पर रेंजर्स के हवाले से बात की कि किस तरीके से आई जी को मजबूर किया गया एफ I R काटने के लिए और फिर कहा गया कि कार्रवाई भी वही करें और सुबह साढ़े छः बजे गिरफ्तार किया गया कैप्टन Safdar को और बाकायदा तौर पर होटल में जाकर आपके मेहमान थे वो, आप लोगों ने इसके हवाले से माजरत भी की है। दूसरा, जुबैर साहब ने भी कहा कि ख़ुद उन्हें चीफ मिनिस्टर ने बताया कि जब आई जी ने मना किया तो उनको किस तरीके से मजबूर किया गया, किडनैप का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। एग्जैक्टली क्या वर्जन है सिंध हुकूमत का, क्या हुआ है ये?
देखिए, एक तो मैं थोड़ा आपको वाज़ेह कर दूं कि जो ये ख्याल था कि शायद ये सिंध हुकूमत की ईमा पर या उनकी हिदायत पर हुआ है कुछ। मैंने कल रात हम काफ़ी लेट सोए थे जलसे के फारिग होने के बाद, तो सुबह मैं नॉर्मली तो बड़ा अर्ली उठ जाता हूँ, लेकिन आज थोड़ा सा आठ साढ़े आठ बजे मैं उठा, तो उस वक्त मुझे पता चला कि इस तरह की चीज़ें कोई मीडिया पे आ रही, तो कुछ मालूमात लेने की कोशिश की, तो एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह थी कि ये जो भी कार्रवाई हुई है इसमें सिंध हुकूमत का किसी किस्म का कोई अमल दखल नहीं था, ना हमने गिरफ्तारी के कोई अहकामात दिए थे और ना ही उनको गिरफ्तार करने से पहले हमें आगाह किया गया था। ये जो कुछ भी हुआ वो पुलिस ने खुद अपने तौर पर किया। और फिर बाद में जो एक चीज़ ये जुबैर साहब की तरफ से आई कि शायद उन, उनकी बात कोई सी एम साहब से हुई और उनको सी एम साहब ने ये बताया कि इस, इस तरह से हुआ है। लेकिन इसको सिर्फ यहाँ तक ना देखें, जो मज़ीद मालूमात मेरे पास हैं, मैंने कुछ तस्वीरें आपको भिजवाई आपके ऑफिस को, अगर आप वो देखें तो इसमें आपको पूरा एक कंस्पायरेसी नज़र आती है जिसके पीछे पी टी आई का हाथ है।
मतलब वो तस्वीरें आपने जो भिजवाई हैं जिसमें हलीम आदिल शेख साहब और दूसरे लोग मौजूद हैं, हमने देखी हैं।
जब ये
मैं प्रोड्यूसर साहब से कह देता हूँ वो चला भी दें। और क्या आप जो इस्टेब्लिश करना चाह रहे हैं उससे कॉन्स्पिरेसी कैसे इस्टेब्लिश होती है? मैंने वो देखी, मगर कॉन्स्पिरेसी कैसे इस्टेब्लिश होती है अगर वो लोग मौजूद हैं? वो तो मान भी लिया गया कि वो भतीजे हैं उनके और वो कोऑर्डिनेटर हैं उनके।
जी मैं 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 बताता हूँ आपको। पुलिस के मुताबिक कानूनी तौर पर वो एफ I R नहीं बनती थी तो पुलिस ने उनको मुस्तरद किया। उसके बाद कायदे आज़म मज़ार की जो मैनेजमेंट बोर्ड है वहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर थे, उन्होंने दरख्वास्त दी, तो उनको पुलिस ने कानून के मुताबिक ये बताया कि ये एफ I R जो दरख्वास्त है आप मजिस्ट्रेट के पास दें और वहाँ से कार्रवाई होगी। जब इन तीनों चीज़ों पर कुछ नहीं हुआ तो फिर एक और ही एफ I R कटवाई गई कि एक इजलास हुआ है, अली मादिर शेख साहब ने किया है, ये आपको लोग काफ़ी बैठे हुए नजर आ रहे हैं। ये उसी दिन की मीटिंग है और उस दिन इस मीटिंग में जो अफराद बैठे थे इनके ज़िम्मे ये काम लगाया गया कि ये मज़ार कायद जाएंगे। जिस वक्त पी एम एल एन के ये जो वफ्द था, जो मरियम साहिबा आ रही थी, कैप्टन Safdar थे और जो कारकुनान अहदेदारान थे वो आ रहे हैं, तो वहाँ जाकर इन्होंने कोई झगड़ा करना है ताकि कोई इवेंट क्रिएट करें जिसकी बुना पर एफ I R की कटवाई जा सके। और ये एफ I R फिर बाद में कटवाई गई हलीम आदिल शेख साहब के भांजे की मुदैयत में, और इसमें जो दो विटनेसेस हैं और वो दोनों विटनेस भी इस मीटिंग के अंदर मौजूद हैं, जिस भुगटी साहब हैं, एक कोई हैं। तो ये बात अगर आप इसको कनेक्ट करें, जो पी टी I के लीडर्स जब पहले थाने पे गए, जिस किस्म की एग्रेसिव टोन इनकी थी, जिस तरह से ये आई जी को और चीफ सेक्रेटरी को थ्रेट भी कर रहे थे, और Ali Zaidi का इस एफ I R के कटने से एक स्टेटमेंट है, मैंने टी वी पे देखा है कि उसमें वो कह रहे हैं कि सुबह होने से पहले पहले ये एफ I R जो है वो आई जी को काटनी पड़ेगी। तो ये बिल्कुल वाज़ेह है कि ये जो कुछ हुआ है इसके पीछे पी टी I ने पूरी एक साजिश तैयार की और उस साजिश को तैयार करते हुए आगे बढ़े हैं और ये सारी सूरत उन्होंने पैदा की है।
मगर Saeed Ghani साहब, आप पी टी I पर सवाल उठा रहे हैं, मगर पी टी I की अगर ये साजिश थी तो इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाने में तो इंतज़ामिया ने किरदार अदा किया, पुलिस ने किरदार अदा किया। और ये कैसे हो सकता है कि ये पर्चा भी हुआ, उसके बाद गिरफ्तारी भी पुलिस ने की, उसके बाद सिंध पुलिस ने ट्वीट भी किया कि जी वो कानून के मुताबिक ये गिरफ्तारी की गई है, फिर ट्वीट डिलीट किया, फिर दोबारा ट्वीट किया, उसके बाद जो पुलिस के वकील थे उन्होंने कैप्टन Safdar की जो ज़मानत थी उसकी मुखालफत भी अदालत में की। ये पुलिस आप आपके मातहत है, ये सारे के सारे काम कैसे कर रही थी और तहरीक इंसाफ के साजिश में एक किरदार अदा कर रही थी?
शायद कानून के मुताबिक बिल्कुल जो पुलिस है वो एक सूबाई हुकूमत के मातहत इदारा है और उनको सूबाई हुकूमत के मातहत ही काम करना चाहिए। लेकिन ये जो कुछ हुआ है आज सुबह से लेके अभी तक, उसमें सिंध हुकूमत ने ना कोई हिदायत दी और ना हमसे कोई हिदायत ली गई, और इसी वजह से चीफ मिनिस्टर साहब ने इसकी बड़ी एक जामे इंक्वायरी का फैसला किया है। इसकी तहकीकात हम कर रहे हैं कि ये सारी चीज़ें क्यों हुई हैं, और मेरी मालूमात के मुताबिक शायद बहुत सारी चीज़ें आपके भी सामने आएंगी। मैं चूँकि इस वक्त इस पोजीशन में नहीं हूँ कि हतमी तौर पर कोई बात कह सकूँ, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हुई ज़रूर हैं जो नहीं होनी चाहिए थी।
तो जो मरियम नवाज साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मौलाना फ़ज़लुर रहमान ने कहा, और जो Muhammad Zubair ने चीफ मिनिस्टर को कोट करके कहा कि उन्होंने मुझे कॉल पे ये सारी की सारी बातें बताई हैं कि किडनैप किया गया आई जी को और किस तरह, ये सारी बातें दुरुस्त हैं, ये, ये हुई हैं? आई जी साहब से बात हुई है चीफ मिनिस्टर की
देखें, ज़ुबैर साहब ने ये बात कही है कि उनको चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा है। मेरे इल्म में ये बात नहीं है कि ज़ुबैर साहब से सी एम साहब की कोई बात हुई और उन्होंने उनको क्या कहा या क्या नहीं कहा, लेकिन ए, मेरा अपना ख्याल ये है कि पुलिस ने जो कुछ भी किया है, अगर सिंध हुकूमत से नहीं पूछा तो अपनी ईमा पर खुद से नहीं किया होगा, ज़रूर उनके ऊपर कोई दबाव होगा।
उनके ऊपर कोई? और ये आई जी से बात हुई है चीफ मिनिस्टर की या आपकी कि आई जी बताएं कि भाई क्या हुआ है सारा का सारा मामला, ट्वीट होना, डिलीट होना, एफ I R इतना सुबह होना, फिर साढ़े छः बजे गिरफ्तार हो जाना, आपकी मेहमान थी मरियम नवाज साहिबा, ये सारा कैसे हुआ है?
देखिए, बहैसियत सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी के एक कारकुन होने के, सच्ची बात है मुझे तो शर्मिंदगी है कि एक हमारे पास मेहमान थे और हमारी जिम्मेदारी थी कि हम उनकी मेहमान नवाजी करते, और हमारी हुकूमत में हमारी पुलिस ने उनको इस तरह से तकलीफ़ में डाला और जिस अंदाज में उनके कमरे में गए, उनको गिरफ्तार किया, उनके काबिल मजम्मत उनका रवैया था जो नहीं होना चाहिए था। और ये इत्मीनान की बात इसलिए है कि मरियम नवाज साहिबा ने कम अज़ कम इस बात को रियलाइज़ किया और उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी इसके पीछे नहीं है, और ये एक साजिश थी पी डी एम की जमातों के दरमियान एक खलीज पैदा करने की, जिसमें बदकिस्मती से हमारी पुलिस इस्तेमाल हुई।
वैसे मगर आपकी पुलिस पहली दफ़ा नहीं हुई है। अभी बिलाल फारूकी जर्नलिस्ट हैं, उनके खिलाफ केस हुआ, फिर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, फिर आप लोगों ने बाद में रिएक्ट किया और वो फिर अपने घर पर पहुंचे। ये क्या पुलिस आपकी खुद ही इस्तेमाल हो जाती है या फिर आप बतौर पीपल्स पार्टी एक डबल गेम कर रहे हैं जिसमें होता है कि आप लोग इस्तीफ़ा भी नहीं देंगे, आप लोग चाहते हैं कि अपनी बार्गेनिंग पोजीशन भी बढ़ाएं पी डी एम के प्लेटफॉर्म के हवाले से, तो क्या ये है आप डबल गेम कर रहे हैं?
देखिए, एक तो मैं चीज़ आपको हल्फन कह सकता हूँ कि ये डबल गेम की कोई बात नहीं है और बिल्कुल सिंसियरिटी के साथ। देखिए, अल्टीमेटली अगर आप सारा इसको इसका तज्ज़िया करें, इसको एनालाइज करें ना, तो सबसे ज़्यादा ऑकवर्ड पोजीशन में सिंध हुकूमत है। और बीइंग अ पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल वर्कर, मैं नहीं समझता कि हम अपने आप को इस किस्म की किसी ऑकवर्ड पोजीशन में लाने के लिए कोई खुद ऐसे जतन करेंगे कि हम इस तरह फंस जाएं किसी ऐसी सूरत हाल में जिसमें हमें शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। और बातें ये हमारे जलसे में नहीं हैं, उनकी क़यादत यहाँ पर आई है और हमारी हुकूमत में उनके साथ ये ज़्यादती हो जाए तो हमारे लिए शर्मिंदगी की बात है ये। तो ये जो आप डबल गेम की बात कर रहे हैं, ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आती और ना ऐसा है, ना ऐसा हो सकता है, ना हम ऐसा करेंगे।
तो सही साहब, इससे मैसेज यही जाता है कि आप ये कह रहे हैं कि जो मरियम नवाज साहिबा कह रही हैं, उन्होंने जो बात की है आप लोगों से बात करके की होगी, जब आप इस बात को इंडोर्स कर रहे हैं कि उन्होंने इल्ज़ाम नहीं लगाया, उन्होंने नहीं कहा कि ये पीपल्स पार्टी की तरफ से किया गया, और आप लोग शर्मिंदा भी हैं कि हंड्रेड परसेंट रिट नहीं है इस वक्त पुलिस के ऊपर, इदारों के ऊपर सिंध हुकूमत की, और जो वो इल्ज़ाम लगा रही हैं उसमें सच्चाई है।
जहाँ तक आप रिट की बात करते हैं तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो जिद्दोजहद पी डी एम कर रही है वो यही तो कर रही है कि जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है, जो अवाम का हक हाकिमियत है, वो किस तरह से मुकम्मल तौर पर बहाल हो। उसके अंदर चैलेंजेस हैं, इश्यूज हैं, और पूरे मुल्क में अगर मीडिया भी उसका सामना कर रहा है, अदलिया भी उसका सामना कर रही है, सियासी जमातें भी उसका सामना कर रही हैं और इदारे भी कर रहे हैं, तो सूबा सिंध जो है वो किसी और जजीरे पे कायम नहीं है। हम भी शायद उसी दबाव का शिकार भी होंगे और शायद जो मुश्किलात औरों के लिए हमारे लिए भी होंगी।
बहुत शुक्रिया Saeed Ghani साहब हमारे साथ मौजूद थे।